बहराईच हिंसा मामले पर उत्तर प्रदेश समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि लगातार इस प्रकार की घटनाए हो रही है और ये घटनाएं सरकार की नाकामी के कारण हो रही हैं सरकार अपनी नाकामी छिपाने के लिए एंकाउंटर कर रही है एंकाउंटर हाफ एंकाउंटर और भी कई परिभाशा हैं जो सरकार ने बनाई है अगर एंकाउंटर से ही कानुन विवस्था पहतर हो रही होती तो अभी उत्तर प्रदेश कई आख़ों में दूसरे प्रदेशों से अच्छा होता ये प्रशासलिक विफलता थी कि जब वहां कारिकरम पुलिस की जानकारी में था तो आखिरकार विशांती पूर्ण तरीके से कारिकरम संपन क्यों नहीं करवा पाए अनकाउंटर करना और नफरत को बढ़ावा देना यहीं सरकार के काम करने का नया तरीका है ये कहा की न्याइ रवस्ता है हो रहा होता तो अभी उत्तपदेश कई आकड़ों में और प्रदेशों से अच्छा होता जीरो टॉल्नेंस का नारा देने वाले उन्हें खुद अपने आप पर सुचना चाहिए यह एड्मिस्टेटिव फेलियर था सरकार का फेलियर था कि जब वहां पर तैथा पुलिस की ज शांतिपूर तरीके से एक कस्वे गाओं का या आसपास के लोहों का तारकाम शांतिपूर से संपन ने नहीं करा पा रहेंगें इसे लॉर्डर की क्या उम्मीद करेंगे आप और फिर यह इनकाउंटर, हाफ इनकाउंटर यह डराने के लिए हैं आम उससे ना नाम बताते न कुछ बता दे तब भी मैं कह सकता था कि इंकाउंटर किसका किया इनों ने इंकाउंटर करना और नफरत को बढ़ाबा देना ये सरकार को नया तरीका मिल गया काम करने के ये अपनी सम नाकामी शेपा रहे हैं